अस्सलाम वालेकुम, hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सिंधी बिरयानी की रेसिपी। जो नॉर्मली हम बिरयानी बनाते हैं उससे ये काफ़ी डिफरेंट होती है। तो इसमें मसाले भी जो है वो बहुत ज़्यादा डलते हैं और ये स्पाइसी भी होती है और इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा होता है। तो इसके लिए हम सबसे पहले बिरयानी मसाला बनाएंगे। तो उसके लिए हमें चाहिए साबुत धनिया वन टेबलस्पून, ज़ीरा हाफ़ टी स्पून, सौंफ वन टीस्पून, हाफ़ टी स्पून काली मिर्चें, हाफ़ टी स्पून शाही ज़ीरा, दो दालचीनी के टुकड़े हमने लिए हैं, एक तेज़पत्ता और ये कुछ सूखी लाल मिर्चें ली हैं, हमने आठ से दस ली हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं इनकी क्वांटिटी। और ये हम ले रहे हैं दो बड़ी इलायची, ए, एक जावित्री का हम टुकड़ा लेंगे छोटा सा, हाफ जायफल का टुकड़ा यूज़ करेंगे, चार से पाँच लौंग, दो हरी इलायची। और ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें बिरयानी की लेयर्स में यूज़ करनी है। तो कुछ मोटी वाली हरी मिर्चें जो कि ज़्यादा तेज़ नहीं होती हैं, वन हैंडफुल हरा धनिया, वन हैंडफुल पुदीना, एक टमाटर और एक नींबू। दो मीडियम साइज़ के आलू लेंगे जिसको हमने कट करके ऑरेंज फूड कलर को पानी में डाला और उसमें ये भिगो कर रख दिया। और ये कच्चे आलू हैं, हमने इनको बॉयल नहीं किया। इसके बाद हम लेंगे वन के जी मटन। तो वन के जी ही हम चावल लेंगे, यानी जितना मटन हम ले रहे हैं उतने ही हम चावल लेंगे। तो सबसे पहले हम ये जो मसाले हमने लिए थे इनको थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो पैन को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल मीडियम गर्म जब हो जाएगा पैन तो उसमें हम ये मसाले ऐड कर देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसको एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे और इनको फिर हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जब ये मसाले ठंडे हो जाएंगे तो हम इसको ग्राइंडर में डाल के पीस लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने पीस लिया है और ये मसाला जो है वो एक किलो बिरयानी के लिए काफ़ी है। और अब हमने यहाँ पे वन कप कुकिंग ऑयल गरम कर लिया है और उसमें हमने चार मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके इस तरह फ्राई कर लेना है। तो ये प्याज जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो हम इसमें हाफ़ प्याज जो है वो रहने देंगे और हाफ़ प्याज जो है वो अलग से निकाल लेंगे। तो ये हम लेयरिंग में इस्तेमाल कर लेंगे। और अब इस बची हुई प्याज में हम मटन ऐड कर देंगे और मटन को अच्छी तरह भून लेंगे पाँच से छः मिनट हाई फ्लेम पर।
और अब हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो ये फोर टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है। तो अदरक लहसुन भी इसमें ज़्यादा डलता है, तो ये डालकर भी हम इसको अच्छे से भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट हम इसको अच्छे से भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन के फ्लेवर्स इसमें अच्छे से आ जाएं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कश्मीरी लाल मिर्च। तो ये ज़्यादा तेज़ नहीं होती और इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है। और ये अब हम लेंगे वन टेबलस्पून धनिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लेंगे और वन टीस्पून के करीब हम लेंगे हल्दी पाउडर। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट हम हम इसको भून लेंगे। तो कश्मीरी लाल मिर्च अगर नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हैं, इससे जो है वो कलर बहुत अच्छा आ जाता है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे दही। तो यहाँ पे हमने लिया है फोर टेबलस्पून दही। जो ये दही मैंने यूज़ किया है तो इसका काफ़ी पानी रिलीज़ हुआ है, तो इसीलिए मैंने और पानी ऐड नहीं किया, इसी पानी में मटन गल जाएगा। लेकिन आप इस पॉइंट पर हाफ ग्लास पानी ऐड कर दीजिएगा ताकि मटन अच्छे से गल जाए। और अब ये देखिए इसमें बॉयल आ गया है। तो अब हम इसमें बिरयानी मसाला जो हमने तैयार किया था वो ऐड कर देंगे। तो इस मसाले से जो है वो बहुत अच्छी खुशबू आती है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मटन को हमने अच्छे से भून लिया है, तो अब हम इसको कवर करके गलने के लिए रख देंगे। तो हाई फ्लेम पर एक सीटी आएगी और फिर उसके बाद हम 15 मिनट्स लो फ्लेम पर रख देंगे। 15 मिनट्स बाद हमने चूल्हा ऑफ़ कर दिया था और जब कुकर ठंडा हो गया तो हमने इसको चेक कर लिया है। तो मटन जो है वो अच्छे से गल गया है और ये देखिए ग्रेवी भी जो है बहुत अच्छी तैयार हुई है। तो अब हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। तो आलू ऐड करके हम आठ से दस मिनट मीडियम फ्लेम पर इसमें पका लेंगे आलू को। तो आलू हमें ज़्यादा नहीं गलाना है, बस थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे, ये इतना हमें पकाना है और बाकी जो है वो ये दम में गल जाएंगे। और जो लेयरिंग के लिए हमने इंग्रेडिएंट्स रखे थे तो उसमें से हम थोड़े इंग्रेडिएंट्स जो है वो हाफ़ क्वांटिटी यहाँ पे मटन में ऐड कर देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चार से पाँच मिनट हम इसको और पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर और उसके बाद फिर चूल्हा ऑफ़ कर देंगे। और चावल यहाँ हमने सेला चावल लिया है जिसको हमने एक घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। तो अब चावल बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था और उसके अंदर हमने कुछ काली मिर्चें, तेज़पत्ता, दालचीनी और दो नींबू के स्लाइसेस डाल दिए हैं। और अब हम इसमें नमक हमने ऐड कर दिया है। तो नमक हमने यहाँ पे अराउंड वन टेबल स्पून लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और हमने इसमें चावल भी ऐड कर दिए थे। और अब हमें सेवेंटी परसेंट जो है वो चावल को पकाना है और फिर उसके बाद हम चावल को निथार लेंगे।
और अब हम ये लेयर्स की तैयारी करेंगे। तो हमने सबसे पहले भगोने में जो है वो नीचे ऑयल लगा दिया, उसके बाद हमने एक चावल की लेयर डाल दी है और अब इसके ऊपर हम दूसरी इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो ये अब हम ऐड कर देंगे हरा धनिया, पुदीना और इसके बाद हम ऐड कर देंगे टमाटर। तो इस तरह से जब हम लेयर्स करेंगे और ये जब तैयार होगी ना तो इन चीज़ों का लेयर्स में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और अब हम ये ग्रेवी डाल देंगे और ये आलू भी जो है वो हम इस लेयर में डाल देंगे ताकि जो आलू में थोड़ी सी कसर बाकी है वो अच्छे से पक जाएंगे। तो ये लेयर जो है वो हमारी कंप्लीट हो गई। तो अब नेक्स्ट लेयर आएगी फिर से अगेन चावल की और फिर यही सारी चीज़ें। तो ये जो बिरयानी है ये बहुत टेस्टी बनती है, आप लोग भी इस इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसमें ये जो हरी मिर्च होती है ये भी बहुत अच्छा फ्लेवर देती है। तो ये तेज़ वाली नहीं होती, लेकिन इससे जो है वो अच्छे से खुशबू आ जाएगी और एक फ्लेवर आ जाएगा। और अब हम ये नींबू के स्लाइसेस डाल देंगे। तो नींबू के स्लाइसेस जो है वो आप अपने हिसाब से इनकी क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं। और अब हमने जो तली हुई प्याज हमने अलग रखी थी वो ऐड कर देंगे। और इसके बाद हम ऐड कर देंगे ऑरेंज फूड कलर। तो इस तरह से हम ऐड कर देंगे कलर। और अब हम इसमें दही ऐड कर देंगे। तो ये वन टेबलस्पून दही है जिसको हम ऊपर वाली लेयर पर यूज़ करेंगे। और अब हम डाल देंगे कुछ ड्रॉप्स केवड़ा वाटर की। तो अराउंड आठ से दस ड्रॉप्स हमने केवड़ा वाटर की ऐड की हैं। अब हम इसको कवर कर देंगे और सबसे पहले हम इसको दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर रखेंगे। उसके बाद पच्चीस मिनट हम इसको लो फ्लेम पर रखेंगे और भगोने के नीचे तवा रख देंगे। और फिर चूल्हा ऑफ़ करने के बाद भी हम पाँच मिनट बाद जो है वो दम इसका हटाएंगे। तो ये देखिए जो हमारी बिरयानी है वो दम हो चुकी है। और ये देखिए चावल भी जो है वो काफ़ी खिले खिले बने हैं। ये देखिए इस तरह से चावल जो है वो खिले खिले बने हैं। तो अब इसको जो है वो मिक्स करते हैं और फिर इसकी प्लेटिंग करते हैं। तो ये देखिए सिंधी बिरयानी जो है वो बनके तैयार हो चुकी है और ये बहुत ही टेस्टी बनी थी और इसको रायता के साथ हमने सर्व किया है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you so much for watching.